नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका Astrofriend Santosh Santoshi. शुरुआत कर चुके हैं एक नए सवेरे की, एक नया सवेरा जो इस समय हमें Indore पहुंचा रहा है। हमसे आप आज और कल दो दिन Indore में मिल सकते हैं। Indore में मिलने के लिए संपर्क कर लीजिएगा, बाकी तो रील्स पर हम जानकारी देते ही रहते हैं। क्या रहेगा आज का दिन, क्या आज माँ कूष्माण्डा को अर्पित करना है? जी हाँ, चौथी शक्ति माँ कूष्माण्डा की है। इन्हें क्या प्रसाद भोग लगाएं जो माँ की कृपा सहजता से प्राप्त हो जाए, इसकी पूरी जानकारी लेकर के उपस्थित हूं। आइए शुरुआत आज के ज्योतिष दिशा की करते हैं।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
इससे पहले कि पंचांग के विषय में हम जानकारी दें, माँ कूष्माण्डा के विषय में हम आपको थोड़ी सी ब्रीफिंग कर देते हैं। माँ इनके अंदर से ही ब्रह्मांड की उत्पत्ति मानी जाती है। कुम्हड़े से माँ का प्रादुर्भाव, माँ का नाम कूष्माण्डा रखवाया। जैसे कि समस्त देवियां एक विशेष शक्ति के लिए जानी जाती हैं, माँ का चमक, माँ का तेज उत्पत्ति कारक है, पैदा करने वाली चीज, किसी चीज की उत्पत्ति जैसे होती है। माँ के तेजमय स्वरूप को समझना हम भक्तों के वश में नहीं है, बस माँ की शरण में रहना हम भक्तों के वश में है। या देवी सर्वभूतेषु माँ कूष्माण्डा रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माँ की स्वरूप को आप सब पूजें, माने, समझें, इसी में हम सबकी भलाई है। आइए शुरुआत आज के पंचांग की। चैत्र मास शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि है आज। माँ की चौथी शक्ति माँ कूष्माण्डा का आज दिन है। चंद्रमा वृषभ राशि में, नक्षत्र आज का कृतिका रहेगा शाम चार पचास तक। इसके बाद रोहिणी, योग रहेगा प्रीति सुबह सात सत्तावन तक और इसके बाद आयुष्मान। तदनुसार दिनांक 5 अप्रैल दिन मंगलवार। राहु काल का समय रहेगा दोपहर तीन से साढ़े चार और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर बारह से डेढ़।
राहु काल अशुभ समय होता है और गुलिक काल पावन समय होता है। गुलिक काल में आप कुछ भी करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन राहु काल उसके लिए ठीक नहीं माना जाता। मेष से लेकर मीन तक अब आइए आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं आज की भविष्यवाणी। और प्रत्येक राशि वाले यह भी समझें कि मां को क्या अर्पित करके शुभ करना है। आइए शुरुआत आज की भविष्यवाणी की। दिनांक 5 अप्रैल दिन मंगलवार, मेष राशि। पढ़ाई के लिए विचार करिए पहले और फिर परिवर्तनशीलता की तरफ आगे बढ़िए। व्यापार बहुत अच्छा, शिक्षा में किसी तरह का दुराव नहीं, किसी तरह की दिक्कत नहीं। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज कुछ बड़ा फैसला लिया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर में बंधन है, सरकारी क्षेत्र प्रमोट करेगा। दाम्पत्य जीवन में कुछ मुश्किलें आपके अपने सगे संबंधी पैदा करेंगे। सरकारी क्षेत्र और दाम्पत्य जीवन दोनों जगह पर संभालना आपका आज दायित्व है। लव लाइफ हर प्रकार से शुभ है, यहां पर किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। मां कूष्माण्डा को आज पेठे का प्रसाद अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है, बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग बैगनी, भाग्य प्रतिशत 66। वृषभ राशि, बहुत अनुकूल समय है। शिक्षा में हर प्रकार की शुभता है, पढ़ाई में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे, बिजनेस में हर प्रकार की सकारात्मकता रहेगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नई नौकरी की संभावना है, लेकिन सरकारी क्षेत्र आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ भी सकारात्मक नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार हो रहा है। हर प्रकार की सकारात्मकता आपके साथ बनी रहेगी। लव लाइफ में कुछ बड़ा करने की चाह पूर्ण होगी। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और आंख की समस्या आज उलझाएगी।
क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? आज मां कूष्माण्डा को प्रणाम करके सरसों के तेल का दीपक उनके चरणों में अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है? आज अपने इरादे बताने नहीं है किसी को। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, दिनांक पांच अप्रैल। शिक्षा बहुत अनुकूल है और शुभ है, कोई रुकावट नहीं है। व्यापार तकलीफ देगा, बिजनेस को लेकर रिस्क मत लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की संभावनाओं को तलाशने का दिन आ गया है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बोझा है आज। आज काम में मन नहीं लगेगा। स्वास्थ्य भी कुछ आपके लिए कष्टदायक रहेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ उलझन दे रहा है, लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज आपको? मां कूष्माण्डा को प्रणाम करते हुए ओम दुम दुर्गायै नमः इस मंत्र का जाप करते हुए तिलक सिंदूर का लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? काले रंग का गुरेज करना है, पहनना नहीं है। हरा रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, बहुत शुभ समय है। शिक्षा के लिए जो विचार किया था पूर्ण होगा, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। बड़ी ऊंचाई तक सोचकर आप पहुंच जाएंगे। व्यापार आपके लिए अच्छा है, बिजनेस में रुके काम बन जाएंगे। आज बड़ा फैसला होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, चिंताओं से मुक्ति देगा, अवसर बड़ा देगा। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा, लेकिन लव लाइफ आपके लिए बोझा दे रहा है। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं होगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख और किडनी की समस्या आपको परेशान करेगी। क्या उपाय करना चाहिए आज मां कूष्माण्डा को प्रसन्न करने के लिए? आज मां के चरणों में काले तिल और गुड़ का प्रसाद चढ़ाइएगा। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। शुभ रंग ग्रे, भाग्य प्रतिशत बासठ, सिक्सटी टू। सिंह राशि, अनोखे अवसर की प्राप्ति है। कुछ बड़ा करने की चाह पूर्ण करेंगे। शिक्षा तो अनोखी है।
व्यापार सही स्थिति में नहीं है, बिजनेस को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, कुछ सकारात्मकता है, कुछ ऊंचाई है। सरकारी क्षेत्र आप पर आज भारी पड़ेगा। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, पति पत्नी के बीच रिश्ते में मधुरता रहेगी, सौहार्द रहेगा। लव लाइफ की स्थिति में बोझ पड़ रहा है, लव लाइफ बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? सिंह राशि वालों को कुछ रामदाना, मिश्री और इलायची का प्रसाद मां कूष्माण्डा के लिए बनाना है, अर्पित करना है। क्या नहीं करना है? स्त्रियों के साथ अभद्र व्यवहार नहीं करना है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 65, 65। कन्या राशि, बहुत सकारात्मक समय है, लाभ होता जाएगा, हर प्रकार की शुभता रहेगी, किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। व्यापार आपके लिए कष्ट देगा, बिजनेस को लेकर के आपको सजग रहने की आवश्यकता है। व्यापार के लिए जो कुछ सोचा था आपने सब कुछ पूरा कर लेंगे, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर में चिंताएं बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ मुश्किल देगा। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन है, गवर्नमेंट सेक्टर में कोई समस्या नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के प्रति हर दायित्व का निर्वहन करेंगे, मुश्किलों का हल निकलेगा। लव लाइफ आप पर भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और आंख की समस्या आज उलझा रही है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है? माँ कूष्माण्डा को आज मिश्री और इलायची का भोग प्रसाद दीजिएगा कच्चे दूध के साथ प्रणाम करते हुए। क्या नहीं करना है? आज दूसरों के घर पे भोजन नहीं करना है। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत उनसठ, फिफ्टी नाइन। तुला राशि, अच्छा दिन है, पढ़ाई पूर्ण करेंगे, शिक्षा में कोई दोष कोई रुकावट नहीं। व्यापार कष्ट देगा, बिजनेस को लेकर के चिंता हो सकती है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, हर प्रकार की शुभता है, प्रमोशन है। सरकारी क्षेत्र आप पर भारी पड़ेगा, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा, लव लाइफ को लेकर के आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज बैक की प्रॉब्लम, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है।
क्या उपाय करना चाहिए आज तुला राशि वालों को? पीले पुष्प और हल्दी मां कूष्माण्डा के चरणों में रखिएगा। हल्दी का तिलक लगाइएगा शाम को और पुष्प मां के चरणों में रहने दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज लंबी यात्रा नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है, 56। बात वृश्चिक राशि की। अनोखा समय है, लाभ होगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं। व्यापार आपके लिए तकलीफ दे रहा है, बिजनेस में कुछ न कुछ मुश्किल और बाधाएं आएंगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा रहेगा, अवसर बढ़े देगा, इन अवसरों का लाभ होगा। सरकारी क्षेत्र तनाव में है, आज गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए ठीक नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, बच्चों का सुख मिलेगा, लेकिन लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है। यहाँ पर चिंताएं कई तरह की बढ़ेंगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों से पानी आना हो सकता है। प्रयोग क्या करना चाहिए वृश्चिक राशि वालों को आज माँ कूष्माण्डा को प्रसन्न करने के लिए? आज माँ को आप सिर्फ हरी इलायची और घी अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी में फैसला नहीं लेना है। शुभ रंग आपके लिए भूरा, भाग्य प्रतिशत 63, तिरसठ। धनुराशि, दिनांक 5 अप्रैल, दिन मंगलवार। पढ़ाई हो जाएगी, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं आ रही है। व्यापार अच्छा चल रहा है, रुके काम बना देगा, बिजनेस में किसी तरह की बाधा नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए भारी पड़ेगा, चिंताएं बढ़ सकती हैं, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में हर प्रकार की शुभता है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए शुभ रहेगा, पत्नी के साथ पति के साथ सपोर्ट मिलेगा और अच्छी तरह से मिलेगा। लव लाइफ कुछ मुश्किलों के साथ आगे बढ़ेगा। लव लाइफ को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में धनु राशि वालों को आंख और पेट की समस्या हो सकती है। मां कूष्माण्डा को क्या अर्पित करें आज धनु राशि वाले? कोई मौसमी फल का जूस निकालकर प्रसाद रूप में मां के चरणों में रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? उधार नहीं देना है। शुभ रंग केसरिया, भाग्य प्रतिशत 50। 5 अप्रैल मकर राशि। अनोखे हैं आप, मजबूती आएगी, शिक्षा पूर्ण होने जा रही है। व्यापार अच्छा चलेगा, रिस्क लेना शुभ होगा। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है, गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन है। दाम्पत्य जीवन की स्थिति ठीक नहीं है, यहां पर समस्याएं गंभीर दिखाई देती हैं। लव लाइफ बहुत अनुकूल है।
बड़े अवसर की प्राप्ति है। स्वास्थ्य के मामले में बैक, आंख और किडनी की समस्या रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? आज काले तिल लौंग का प्रसाद मां को चढ़ा दीजिए। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत इक्यावन। बात करते हैं कुंभ राशि की। दिनांक 5 अप्रैल मंगलवार कुंभ राशि। पुरानी शिक्षा प्रणाली से आगे निकलेंगे, कुछ बड़ा और नया ट्राई करेंगे। हो सकता है आज कहीं नई जगह एडमिशन की भी संभावना बन जाए। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल रहेगा। बिजनेस में कोई रुकावट नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत सकारात्मक है। बड़े अवसरों की प्राप्ति होगी, शुभता बनी रहेगी। सरकारी क्षेत्र बोझा पड़ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ भी सकारात्मक नहीं है। आज नौकरी पर आंच आ सकती है। लेन देन ध्यान से करिएगा, फंस सकते हैं। लव लाइफ और मैरिड लाइफ संतुलन है। मैरिड लाइफ में हर प्रकार की शुभता है, बनी रहेगी कहानी। लेकिन लव लाइफ आज थोड़ा सा शाम होते होते नोकझोंक बढ़ सकता है। शादी की चर्चा टाल दीजिएगा। कुंभ राशि वालों के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए आज? स्वास्थ्य पहले बता दें, जुकाम, घुटना, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज देखा जाए तो माँ कूष्माण्डा को पंचमेवा अर्पित करिएगा प्रसाद स्वरूप। शाम को उसका सेवन कर सकते हैं, ग्रहण कर सकते हैं। क्या नहीं करना है आज का दिन? लंबी यात्रा नहीं करनी है। बादामी रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन। पढ़ाई में तो खूब मन लगाएंगे, शिक्षा में कोई रुकावट भी नहीं है, मजबूती रहेगी, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, व्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे। बिजनेस को लेकर के आप जितना मजबूत रहेंगे उतना ही बेहतर है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। अचानक से कुछ दिक्कत आएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज किसी न किसी तरह से नौकरी पर आंच भी आ रही है। सरकारी क्षेत्र अनुकूल है, गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ होगा। किसी बड़े प्रोजेक्ट को आप हैंडल कर लेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे, कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, बड़ी चिंताएं रहेंगी। स्वास्थ्य अच्छा है, बेहतर रहेगा। उपाय क्या करना चाहिए आज मीन राशि वालों को? मां कूष्माण्डा के समक्ष घी का एक दीपक अर्पित करिए।
क्या नहीं करना है आज? रुपया पैसा उधार नहीं देना है। शुभ रंग आपके लिए नीला है, भाग्य प्रतिशत 56, छप्पन। राशियों का हाल जान ही लिया है तो अब आगे बढ़ जाइए, भाग्याक्षर बता देते हैं और उसके बाद फटाफट Appointment लेके आइए। Indore में बैठे हैं हम। मेष राशि, छोटी ई, वृषभ रा, मिथुन अक्षर, कर्क का, सिंह फ अक्षर, कन्या या, तुला मा अक्षर, वृश्चिक या, धनु न अक्षर, मकर पा, कुंभ ल अक्षर, मीन जा। शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लिख लीजिए लाल रंग के इंक वाली कलम से और अपने पास रखिए। आगे बढ़ते हैं आज का AstroQuiz. दूर्वा किस देव को चढ़ाना शुभ होता है? यह आपका प्रश्न है आज का। सही उत्तर आपको देना है। चार विकल्प हम देते हैं, A Vishnu, B Ganesh, C Shiv, D Agni. इतना सा करिए, अपनी छोटी और एक बड़ी तस्वीर के साथ दिए गए नंबर पे। बहुत सारे लोग फोटो नहीं भेजते, बहुत जरूरी है क्योंकि दिखाना होता है। जहां फोटो नहीं होता वो सेलेक्ट नहीं होता, तो देर मत करिए इस विषय पर। आज की सक्सेस की, सफलता की कुंजी, तीन बार गायत्री मंत्र का जाप करके पढ़कर और फिर आज का कार्य आरंभ करिए। जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी और बर्थ एनिवर्सरी है उनके लिए आज के विशेष आयुष्मान भव। दो पीपल के पौधे कहीं लगाकर दो नीम के पौधे मंदिर में दान करना है और तीन बच्चों की शिक्षा में मदद करना है। 5 अप्रैल को पैदा हुए लोगों को बस यह काम करना है। और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, तीन लोगों को खाना खिलाकर दो पीपल के पौधे कहीं लगा दीजिए, काम पूरा, आनंद आ जाएगा। कल पूछे गए प्रश्न का अब हम आपको सही उत्तर बताते हैं और भाग्यशाली विजेता से बात करते हैं। कल आपसे प्रश्न किया गया था कि किस ग्रह की प्रधानता से व्यक्ति तेल मसाला अधिक खाता है। आपके विकल्प थे ए राहु, बी श-, बी मंगल, सी शनि, डी शुक्र। सही उत्तर है सी शनि। अगर आपकी कुंडली में शनिदेव की कृपा है आप पर, लग्न लग्नेश को प्रभावित करते हैं, तो आपका मन तेल मसाला तीखापन खाने का बहुत करेगा। ये है मामला।
बहुतों ने सही उत्तर दिया। भाग्यशाली विजेता से अब फोन लगाकर बात किया जाए।
जी जी विमल कुमार तिवारी जी, श्री राधे संतोष संतोषी बात कर रहा हूँ।
हेलो। आचार्य जी, श्री राधे।
जी भाग्यशाली हैं आज के आप।
आज बढ़िया है आचार्य जी, आपके इंतजार में बस रोज सोचते हैं कि आज फोन आएगा, आज फोन आएगा। तीन बार तो दुर्भाग्यशाली हो ही चुकी है।
जी विमल जी, आपने बिल्कुल ठीक उत्तर दिया है।
जी जी आचार्य जी।
तेल मसाला अधिक इसीलिए व्यक्ति खाता है जब वो उसका जन्मांक शनि से कुछ न कुछ प्रभावित होता है।
जी जी आचार्य जी,
शनि, आपने उत्तर सही दिया है, मेरे ख्याल से आप व्यस्त हैं कहीं क्या?
नहीं व्यस्त मैं कतई नहीं हूँ। ये बीएसएनएल के नंबर पे कॉल लगी है तो हमारे यहाँ दुर्भाग्य से बीएसएनएल के टावरों में थोड़ी दिक्कत आती है। <laughs>
अच्छा चलें, कोई बात नहीं है। तो बताएं विमल जी, अपने विषय में बताएं थोड़ा सा हमारे दर्शकों को।
जी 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 जी। तो आचार्य जी क्या पूछना चाहेंगे हमारे अपने विषय में, हम क्या बताएं साहब? बस आपसे इतने प्रभावित हैं कि आपके कार्यक्रम को एक दिन भी मिस नहीं करते हैं। अगर एक दिन मिस कर देते हैं तो ये लगता है कि आज भोजन नहीं किया है या पूजा नहीं की है या कोई एक कार्य कोई अधूरा रह गया है।
जी ज्योतिष विज्ञान में रुचि है आपको, इसका मतलब?
जी जी, रुचि है। और हमारी जन्मपत्री भी ये बोलती है कि हमें ज्योतिष में रुचि रहेगी, कुछ ऐसा उसमें भी संकेत है।
कहाँ से बात कर रहे हैं आप, क्या करते हैं आप,
मैं व्यापार करता हूँ आचार्य जी, और मेरा बैटरी इन्वर्टर का व्यापार है। मेनली जो शुरू हुआ था इलेक्ट्रिकल से इलेक्ट्रॉनिक्स होम अप्लायंसेस से शुरू हुआ था, और
कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
इटावा,
इटावा, उत्तर प्रदेश से।
इटावा उत्तर प्रदेश।
जी।
और मेरा बेटे की तो किस्मत बहुत पहले ही खुल गई थी, जो जिस जो आपको सदाशिव तिवारी फोन पर आपने फोन किया था।
अच्छा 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 अच्छा, बहुत खुशी है।
जी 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 जी।
तो विमल जी किसके विषय में जानना चाहेंगे आप?
हाँ आचार्य जी अपने विषय में ही जानना चाहेंगे।
बताएं, डेट ऑफ बर्थ बताइए।
डेट ऑफ बर्थ हमारी है 20 जुलाई,
जी
20 जुलाई 1974, 1974।
जी, कहाँ का जन्म है आपका और समय क्या है?
इटावा, इटावा सिटी का प्रॉपर का जन्म है। दिन में एक बजे है, दोपहर का एक बजे का है, उसमें एक आध मिनट का ऊपर नीचे का कुछ हो सकता है।
जी जी, पूछिए अब आप क्या जानना चाहते हैं अपने बारे में?
कुछ नहीं जानना ये चाहते हैं आचार्य जी कि हमने पढ़ाई की और एम कॉम तक मैंने पढ़ाई की, और पढ़ाई करते समय ही मैंने बी कॉम में एडमिशन लेते ही लेते, या बचपन से मान लीजिए मुझे व्यापार करने का बहुत शौक था, और मेरी सरकारी नौकरी जो है लगते लगते रह गई।
हम्म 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 हम्म
हम अध्यापक बन सकते थे, हमने अवॉइड कर दिया, और हम बाबू बन सकते थे, सब कुछ कर सकते थे, लेकिन व्यापार में 24 घंटे मन लगा रहता था।
हम्म।
और व्यापार को इतनी ऊंचाइयों पे ले गए, इतनी ऊंचाइयों पे ले गए कि जिसकी कोई सीमा नहीं। इटावा में टॉप मोस्ट व्यापारियों में गिनती हो गई। उसके बाद व्यापार में इतना ज़बरदस्त घाटा हुआ, इतना ज़बरदस्त घाटा हुआ कि गले तक कर्जे में डूब गई है।
हम्म। घाटा कैसे हुआ?
घाटा कुछ कंपनियाँ गड़बड़ कर गई हैं,
हम्म।
मतलब बंद हो गई। जैसे बैटरी इन्वर्टर का मेरा मेन व्यापार है, हम हम लोग बैटरी बेचते हैं, इन्वर्टर बेचते हैं, आपके यहाँ भी जैसे लगा होगा पावर सप्लाई के लिए लाइट जाने पर, तो वो बैटरी तीन साल गारंटी पीरियड की होती है और उसमें गारंटी देनी।
हम्म हम्म। हम्म
ऐसे में क्या होता कि अगर कंपनी कोई घाटे में चलेगी, बंद हो गई, तो डिस्ट्रीब्यूटर की ज़िम्मेदारी।
अभी आप प्रश्न करें तो विस्तार का समय कम है अभी, आप ऑनलाइन अभी रिकॉर्डिंग में हैं।
जी जी, तो उसमें बस बस वो कंपनी बैठ गई है, मुझे अपनी जेब से सब देना पड़ा और स्थितियाँ बिगड़ती चली गई।
हम्म हम्म हम्म। तो अभी क्या प्रश्न है आपका विमल जी?
प्रश्न कुछ नहीं है आचार्य जी, व्यापार क्या बदलना चाहिए हमको या इस ए, समस्या से हम कब तक छुटकारा मिल जाएगा? 2014 से के बाद से हम बहुत परेशान हैं।
2020 तक आपकी शुक्र की महादशा है थी, अभी बीत गई, अभी सूर्य चल रहा है आपका।
जी, इस समय सूर्य चल रहा है
जुलाई 26 तक आपका सूर्य रहेगा।
जुलाई 26 तक। हाँ, और अंतर्दशा शायद राहु राहु की।
और बृहस्पति आपका वक्री है द्वादशेश होकर के, मकर लग्न आपका है, नहीं तुला तुला लग्न है, मकर नवमांश है। अभी मूल देखिए सूर्य की स्थिति ठीक है, चूंकि दसम में स्थान बल, भाव बल, दिग्बल तीनों बल होते हैं सूर्य के पास, तो सूर्य तक कोई चिंता नहीं है।
हाँ हाँ
थोड़ा सा विस्तार कम कर दीजिएगा,
विस्तार का मतलब हम
बहुत पैसे वैसे मत लगा दीजिएगा, कर्जे उर्जे ना ले लीजिएगा।
जी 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 बस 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 वो समझ गया समझ गया मैं। मैंने हाथ पर ज़्यादा फैला लिए थे तो वो कट गई। अब अब हम दायरे में काम कर रहे हैं।
गौ की खूब सेवा करिए। और विकलांगता आपको कब से है ये, मतलब बचपन?
अच्छा, ये हम एक साल की उम्र थी मेरी और मतलब ठीक एक साल तो होने के अगले दिन मुझे पोलियो अटैक कर दिया था। मैं चलने लगा था, नौ महीने का जब था तो मैं चलने लगा था और ग्यारहवें बारहवें महीने में दौड़ने लगा था और पोलियो अटैक कर गया था इक्कीस या बाईस जुलाई को।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म
तब से विकलांगता मेरे दोनों पैरों में विकलांगता है, एक पैर के सहारे से मैं चल लेता हूँ।
हम्म हम्म
गऊ की सेवा जितनी हो सकती है उतना करता हूँ, बाकी बेटे के द्वारा करवाता हूँ।
और कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, गौ सेवा से ही आपका कल्याण है।
तो ये अच्छा, एकादशी का व्रत मैं पिछले ढाई पौने तीन साल से रह रहा हूँ।
कोई दिक्कत नहीं, एकादशी से कोई विशेष लाभ नहीं मिलेगा तुला लग्न के लिए। बृहस्पति अकारक होता है।
जी, मुझे किस व्रत से या किस अनु
आपको व्रत केवल गणेश का करना चाहिए। लग्न आपके नवम भाव के स्वामी हैं बुध, अपने घर के बैठे सूर्य शनि के साथ। आपकी कुंडली का सबसे शुभ भाव दसम नवम भाव है और और दसम सबसे अशुभ कहा जा सकता है, क्योंकि सूर्य वहां बैठ करके नाश किए हैं।
जी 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 जी, मुझे बस आप ऐसा उपाय बता दीजिए कि मेरी जिंदगी में कर्जा ना रहे, बाकी चाहे हम कमाई हमारी मतलब लिमिटेड हो, हम लिमिटेड खर्चा कर लें।
बृहस्पति भी नहीं, उपाय से तो खैर नहीं होता है, जो भोग है वो तो भोगना ही पड़ता है, कर्ज तो रहेगा ही आपके ऊपर।
है? हाँ, भोग तो भोगना ही पड़ता है। तो ये आचार्य जी कब तक खत्म होने की उम्मीद है? कुछ हमको उम्मीद
नहीं, कर्जा नहीं खत्म होगा आपका,
है?
आपका कर्जा नहीं खत्म होगा, आपका कर्जा आपके बच्चे उतारेंगे।
नहीं होगा?
नहीं
अच्छा, मतलब होल लाइफ तो खत्म हो गई नहीं?
नहीं,
अरे ये तो बहुत ही चिंताजनक वाली बात होगी।
ये आपका भोग है। हाँ, ये आपका भोग है,
ये हमारा भोग है
ये आपका भोग है।
जी। कुछ उपाय ऐसा हो कि इससे कम हो जाए कुछ?
बस केवल एक ही उपाय है आपके लिए, जितना हो सके गणेश उपासना करिए, बस
जी जी, गणेश के पास।
गणेश उपासना करिए और बड़ों का आशीर्वाद लीजिए।
जी जी।
हाँ।
हमारा अच्छा अच्छा जी, हम व्यापार कुछ चेंज कर रहे हैं, कुछ इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स लाइन की अपेक्षा कुछ और कोई ऐसी ऐसा व्यापार हो जिसमें मुझे लाभ मिले।
देखिए, लाभ तो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा ही, कहीं से लाभ, कहीं से भी आपके लिए ऐसा नहीं कि लाभ नहीं मिलेगा।
है?
अभी जो वर्तमान समय है इसको किसी तरह से आप मेंटेन कर लीजिए बस।
जी जी। क्या दो चार सालों में कुछ कम होने की उम्मीद है सर जी?
बहुत कम है उम्मीद।
बहुत कम है।
हाँ,
और ये कुछ बढ़ते ही जा रहा है, कम नहीं हो रहा है, कुछ बढ़ते ही जा रहा है।
चलता जाएगा, चलता जाएगा,
बेटर है,
ये ऐसे ही रहेगा।
ऐसे ही रहेगा।
हम्म,
कुंडली ही गड़बड़ है दिक्कत, कुंडली में ही कुछ।
पूरी तरह से। असल में बृहस्पति ने नाश किया है,
अच्छा, तो इसका इसका और कोई ऐसा उपाय नहीं है कि जिससे हम इसको सही कर सकें?
बृहस्पति ने नाश किया है।
शनि का, बृहस्पति का,
नहीं, इसका सही करने का बस वही एक प्रयोग जो हमने बताया आपको, गौ सेवा है और कुछ नहीं है
गौ सेवा और और गणेश जी की उपासना।
बस।
अच्छा, और बुधवार का व्रत?
हाँ, बुधवार का व्रत।
बुधवार का व्रत।
हम्म,
जी
ठीक है भैया, हमारी शुभकामनाएं।
जी आचार्य, हाँ, प्रणाम।
श्री राधे।
आप भी इसी तरह से भाग्यशाली विजेता बन सकते हैं। देर मत करिए, आज के प्रश्न का उत्तर तुरंत दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। आपके परम पावन दिन की मंगल कामना करते हैं। माँ कूष्माण्डा आप सबको सदैव प्रसन्न रखें। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार, श्री राधे।